हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ अचार की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ही टेस्टी ये अचार लगती है। तो आज मैं आप सभी के साथ पपाया के अचार की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आप लोगों ने, कच्चे पपीता से अचार बनाना बताऊँगी। तो चलिए वीडियो पे बने रहिएगा। मैंने यहाँ पे ले लिया है पपाया। तो कच्चा पपीता हमें ले लेना है, रॉ पपाया, और इसे हमें पहले कट कर लेना है। तो छोटी-छोटी बातें बताऊंगी, अचार हमारे कैसे लंबे समय तक स्टोर रह सकते हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक ज़रूर वॉच कीजिएगा दोस्तों। तो पहले पपाया को मैं यहाँ पे कट कर ले रही हूँ। तो मैं यहाँ पे आधे पपीता का इस्तेमाल कर रही हूँ अचार बनाने के लिए। आप चाहें तो पूरे पपीता से भी बना सकते हैं या इससे ज़्यादा क्वांटिटी भी ले सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको अचार कितना बनाना है। तो चलिए पहले मैं इसे कट कर ले रही हूँ। बिल्कुल इस तरह से लंबाई में कट कीजिएगा, जैसे मैं भी आपको अपने वीडियो में दिखा रही हूँ। उसके बाद हमें इसके बीज को हटा लेना है। देखिए नाइफ़ की मदद से बस इस तरह से हमें हल्के हल्के से बीज को खुरच लेना है। तो चलिए पहले मैं इसे इस तरह से हटा करके और फिर नाइफ़ से खुरच दूंगी ताकि बीज हमारे हट जाएंगे। बीज का हमें इस्तेमाल नहीं करना है इस अचार में। अच्छी तरह से बीज को हटा करके ही इस पपाया के अचार को बनाइएगा। अब हमें इसके छिलके को हटा लेना है। तो देखिए पील कर लेना है। तो मैं यहाँ पे पीलर का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, मैं नाइफ़ की मदद से इसके छिलके हटा रही हूँ, क्योंकि कई बार जैसे पीलर से छीलते हैं ना तो उसके छिलके कम हटते हैं, तो इससे अचार जो है ना आपका कड़वा बन सकता है पपीता का। तो इसलिए नाइफ़ की मदद लीजिएगा, नाइफ़ की मदद से आप इसे अच्छी तरह से छील लीजिएगा। तो चलिए मैंने यहाँ पे छील लिया है और अब मैं इसे वॉश करके ले आती हूँ। तो चलिए मैं इसे अच्छी तरह से वॉश करके ले आई हूँ। इस तरह से हमें कोई भी कॉटन का कपड़ा फैला लेना है, उस पर पपीता को डाल देना है वॉश करने के बाद, धोने के बाद, और एक कोई भी सूखे कपड़े से इसे पोंछ लेना है। पानी बिल्कुल भी नहीं लगा होना चाहिए, नहीं तो आपका अचार ख़राब हो सकता है अगर पानी की मात्रा इसमें थोड़ी सी भी लगी होगी तो। तो बिल्कुल अच्छी तरह से पहले हमें इसे वॉश करने के बाद सुखा लेना है। सूखे कपड़े से इसे पोंछ लीजिएगा। अब हमें इसे ग्रेट कर लेना है। तो ग्रेटर के मोटे वाले साइड से हमें इसे ग्रेट करना है। तो चलिए मैं इस तरह से सारे पपीता को ग्रेट कर ले रही हूँ। दोस्तों मेरी मेहनत आप सभी को अच्छी लगती हो तो मुझे सपोर्ट भी कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ शेयर भी कीजिएगा मेरी रेसिपीज़ को। तो चलिए इस तरह से मैंने पपीता को ग्रेट कर लिया है। अब इसके साइड में जो थोड़े से पार्ट बच जाते हैं ना, जिसे हम ग्रेट नहीं कर पाते हैं, उससे हाथ वगैरह कटने की भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैं यहाँ पे नाइफ़ की मदद ले रही हूँ। देखिए साइड में जो छोटे से पार्ट बच जाएंगे पपीता के, उसे हमें बिल्कुल बारीक बारीक नाइफ़ से कट कर लेना है। तो इसी तरह से सारे प्रोसेस कीजिएगा। देखिए यहाँ पे मैंने सारे पपीता को ग्रेट भी कर लिया है। अब चलिए नेक्स्ट प्रोसेस देखिए। तो एक मैंने यहाँ पे प्लेट ले लिया है। तो आप चाहें तो सूखे कपड़े पे इसे डाल दीजिएगा। तो मैं यहाँ पे प्लेट के ऊपर में एक कपड़ा डाल दे रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे पपीता को डाल करके फैला दूँगी। तो आप सिंपल कॉटन के कपड़े पे भी डाल करके पपीता की लेयर को इस तरह से ग्रेट किए हुए पपीता को अच्छी तरह से पतले लेयर में आप फैला दीजिएगा, और इसे फैला करके एक घंटे के लिए हमें इसे पंखे के नीचे रखना है ताकि ये अच्छी तरह से हवा लग जाए और इसमें जो भी थोड़ी बहुत पानी हो, मॉइस्चर हो, वो सूख जाए। तो आपके यहाँ अगर धूप आती हो तो आप इसे धूप में भी फैला सकते हैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो धूप में हमें ज़्यादा नहीं सुखाना है, पहले आप इसे रख दीजिएगा। अगर ज़्यादा तेज़ धूप हो तो पंद्रह से बीस मिनट के लिए धूप में सुखाइएगा, नहीं तो आप पंखे के नीचे इसे एक घंटे के लिए रख दीजिएगा। चलिए इसे रख देती हूँ मैं, एक घंटे बाद दिखाऊंगी। नेक्स्ट प्रोसेस देखिए। इतने में हमें एक पैन ले लेना है, उसे गैस पे रख देना है। गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। तेज पत्ता दो मैंने डाल दिया है, दो bay leaf डालना है और एक इंच मैंने यहाँ पे दालचीनी का टुकड़ा ले लिया है, cinnamon stick, और एक चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया के बीज ले लिए हैं। तो इस तरह से हमें डाल करके बिल्कुल लो फ्लेम पे बस हल्का सा रोस्ट करना है। तो उसके बाद हमें इसमें और भी मसाले ऐड करने हैं। तो चलिए, जैसे ये थोड़ा सा रोस्ट हो जाए उसी स्टेज पे हमें यहाँ पे डाल लेना है लौंग। तो पाँच से छः मैंने लौंग ले लिया है। एक छोटे चम्मच मैंने यहाँ पे ले लिया है ब्लैक पेपर, तो मैंने यहाँ पे काली मिर्च ले लिया है साबुत। उसके बाद मैंने दो हरी इलायची और एक बड़ी इलायची ले लिया है। फिर मैं यहाँ पे एक चम्मच डाल ले रही हूँ सौंफ। तो सौंफ ज़रूर डालिएगा, इससे आपके अचार का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और एक बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे पीली वाले सरसों के दाने लिए हैं। आपके पास अगर काले सरसों के दाने हों तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद एक चम्मच हमें यहाँ पे ज़ीरा डाल देना है। चलिए सभी मसालों को डालने के बाद हमें बिल्कुल हल्का सा इसे रोस्ट करना है। जैसे ही इस मसाले में से खुशबू आने लगे उतना ही रोस्ट करना है, मसालों को हमें नहीं पकाना है ज़्यादा। अब मैं यहाँ पे गैस को ऑफ़ कर दी हूँ। गैस को ऑफ़ करने के बाद आधा छोटे चम्मच मेथी के दाने डालिएगा। इससे मेथी के दाने आपके जलेंगे भी नहीं। अगर मेथी के दाने जल जाएंगे तो अचार आपका कड़वा हो जाएगा। चलिए अब मैं इसे उतार लेती हूँ। इस तरह से एक प्लेट में हमें डाल करके फैला लेना है। मसालों को डाल करके फैला लीजिएगा और जब ये ठंडा हो जाएगा तब हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। तो चलिए मैं इसे प्लेट में डाल दी हूँ। ये जैसे ही ठंडा हो जाएगा फिर हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। देखिए इस तरह से मैं ग्राइंडिंग जार में डालकर इसे ग्राइंड कर ली हूँ। बिल्कुल दरदरा इसे ग्राइंड कर लीजिएगा। देखिए, देख रहे हैं, इसी तरह से हमें मसाले भी तैयार करने हैं। तो आधे पपीता के लिए मेरे लिए ये जो मसाले हैं सफिशियंट है। तो अब मैं यहाँ पे देख लेती हूँ, एक घंटे हो चुके हैं, पपीता हमारे बिल्कुल अच्छी तरह से ड्राई हो चुके हैं। इसमें जो भी थोड़ी बहुत पानी थी, मॉइस्चर था, वो बिल्कुल अच्छी तरह से सूख चुका है। देखिए अब चलिए इसमें मैं थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल ले रही हूँ। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च डाल सकते हैं, लहसुन की कलियाँ भी डाल सकते हैं या फिर अदरक को भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। ये सब चीज़ डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं। फिर से मैंने एक पैन ले लिया है, उसे हमें गैस पे रख देना है गर्म होने के लिए। और दो कप मैंने यहाँ पे तेल डाल दिया है, सरसों का तेल इस्तेमाल करना है। हाई फ्लेम पे तेल को बिल्कुल धुआंधार हमें गर्म करना है। देखिए देख रहे हैं कितना अच्छी तरह से इसमें धुआं निकल रहा है, तो इतना ही तेल को हीट कीजिएगा। अब गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है और जैसे ही तेल आपका थोड़ा सा नॉर्मल आ जाए, बस गुनगुना रहना चाहिए तेल, उसी स्टेज पे आधा छोटे चम्मच आपको हींग डाल देना है। उसके बाद हमें यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल देना है। तो एक से दो चम्मच आप यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और आधा छोटे चम्मच मैंने यहाँ पे ले लिया है अजवाइन और कलौंजी, दोनों को मिक्स करके मैंने लिया है। अब मैं इसे क्रश करके इसमें डाल दूँगी। तो तेल आपका गुनगुना होना चाहिए, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। उसके बाद हमें एक चम्मच डाल देना है हल्दी पाउडर और फिर जितने भी मसाले हमने ग्राइंड किए थे उसे थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डाल देना है तेल में। और तेल में डालने के बाद हमें इसे कर लेना है मिक्स। देखिए जितने भी मसाले हमने लिए थे सारे मसाले को मैंने इस तेल में डाल दिया है और बिल्कुल अच्छी तरह से इसे मैंने मिक्स कर लिया है। अब हमें क्या करना है, तेल को बिल्कुल अच्छे से ठंडा होने देना है। मसाले डालने के बाद तेल को पूरी तरह से ठंडा होने दीजिएगा, उसके बाद ही आपको इसका इस्तेमाल करना है। जैसे ही तेल हमारा ठंडा हो जाएगा फिर मैं यहाँ पे पपीता डाल दूँगी। तो चलिए मैं यहाँ पे पपीता को भी डाल दे रही हूँ। सारे ग्रेट किए हुए पपीता को हमें इस तेल में डाल देना है और बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो अचार बनाते समय छोटी-छोटी बातों का ज़रूर ध्यान रखिएगा, तो परफेक्ट आपका अचार भी बनेगा और आप इसे साल से ज़्यादा दिन भी चला सकते हैं। तो इस तरह से हमें मसाले को डाल देना है। इस तरह से एक साथ में सारे पपीता को डालने के बाद मसाले और तेल के साथ मिक्स कर लेना है। अब हमें यहाँ पे नमक का इस्तेमाल करना है। तो मैं सबसे लास्ट में यहाँ पे नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पे दो से ढाई चम्मच नमक डालूँगी। अचार में थोड़ा सा नमक ज़्यादा डालिएगा, अपने टेस्ट से थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा, तो इससे आपके अचार जो है ना वो ख़राब भी नहीं होंगे। तो और गलने में भी इसको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी पपीता को, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक ज़्यादा डाला है। और एक नींबू का रस मैंने यहाँ पे डाल दिया है, इससे ये इसमें चटपटा स्वाद आएगा, खटास आएगी। तो आप नींबू का रस नहीं डालना चाहते हैं तो यहाँ पे आप ड्राई मैंगो पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद बिल्कुल अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। चलिए मैं इसे बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर ले रही हूँ। अब कोई भी कांच के जार में आप स्टोर कैसे करेंगे तो ये भी बताती हूँ। कांच का जार जो है बिल्कुल आपका सूखा होना चाहिए, या फिर आप इसको विनेगर डाल करके एक बार वॉश कर लीजिएगा। एक से दो चम्मच इस जार में विनेगर डाल लीजिए और फिर इस तरह से रोटेट करके और फिर उसके विनेगर को आप निकाल दीजिएगा। उसके बाद ही आप इसमें अचार को स्टोर कीजिएगा। और सबसे ख़ास बात है कि अगर आपके यहाँ धूप आती हो तो तीन से चार दिन आप इसे धूप लगा दीजिएगा तो इस अचार की सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। ऐसे तो ये अचार बन करके तैयार हो चुका है खाने के लिए। इस अचार को बना करके आप इंस्टेंट भी खा सकते हैं और धूप लगा दीजिएगा तो आप इसे साल से भी ज़्यादा दिन स्टोर करके रख सकते हैं। अब बनाना आपको कितनी क्वांटिटी में ये आपके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों। और सारे मसाले के Ingredients मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो जिस हिसाब से आप पपीता लिए होंगे उस हिसाब से मसाले की भी क्वांटिटी को आपको बढ़ानी पड़ेगी। तो दोस्तों कैसी लगी आप सभी को मेरी ये अचार बनाना बनाने का तरीका?
मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और किसी भी तरह की आपको कोई प्रॉब्लम आए इस अचार को बनाते समय तो मुझसे कमेंट करके आप पूछ भी सकते हैं। तो रेसिपी पसंद आई हो, मेरी मेहनत अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड ग्रुप्स में फैमिली वालों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए इंस्टेंट अचार हमारा बन करके तैयार हो चुका है। अब इसे पूरी पराठे के साथ भी आप खा सकते हैं या फिर धूप लगा लीजिए तीन से चार दिन, उसके बाद आप इसे स्टोर करके साल से ज़्यादा दिन भी चला सकते हैं। तो चलिए फिर से मिलते हैं एक आसान और नई रेसिपी के साथ आप सभी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching anshu का pakwan.